हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो आवर यूटूब चैनल अश्टडी विद मी फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इंडिया नेवी बीटेक इंट्री ऑनलाइन फॉर्म 2020 के बारे में तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाज तक देखिएगा तब आपको यह वीडियो और टॉपिक्स मज़ में आएगा और इसमें कुछ इंडिया नेवी बीटेक इंट्री ऑनलाइन फॉर्म 2020 के बारे में इसमें से कुछ eligibility और यह 12th basic के जितने भी student है वो apply कर सकते हैं लेकिन इसमें से कुछ आपको eligibility मागा गिया है जो कि आपके पास होना बहुत ज़रूरी है तब यह आप form online apply कर सकते हो तो friends चलिए वीडियो को start करते हैं जोएन इंडिया नेवी बीटेक इंट्री ऑनलाइन फॉर्म 2020 पोस्ट डेट 23 सेप्टेमबर 2020 इंडिया नेवी बीटेक इंट्री ऑनलाइन फॉर्म 2020 जो 23 सेप्टेमबर 2020 को रिलीज किया गया है इंडिया नेवी नोसेना भरती 10 प्लस 2 इंट्रमीडियेट बीटेक इंट्री ऑनलाइन फॉर्म एप्लाइक कर सकते हो जो कि 2028 बेच के लिए है इसमें से इंपोर्टेंट डेट समझाम लेते हैं एप्लिकेशन बीएन जीरो च्शे दस धौजर बीष एक्टूबर ड विसकर स्टार्ट किया जाएगा एइड लास्टेंट फॉर एप्लाइज ओनलाइन 20 दस धौजर बीज और उनलाइ žवान अप्लाइज करने का लास्टेट 27 स्टूबर 2020 है last date and send application form no need to send application form that means last date application form send करने का वो 20 October 2020 ही है merit list issued notified soon date means यह friend आपके merit list पे ही basic होगा और इसके लिए date notified कर दिया जागा date means date बहुत ज़ल इसका बता दिया जागा application fee के बारे हम जानते है friends all candidates 0 rupees date means यहाँ जितने भी candidate है उनको किसी भी तरह का fee नहीं pay करना है date means यह बिल्कुल free है no application fee for all the candidates only fill the online application form किसी भी तरह का fee आपको pay नहीं करना है बस आप application form को online fill करना है only valid J-E-Main 2020 scorecard candidates are apply online date means के वल J-E-Main 2020 के जितने भी student है candidate है और जो scorecard J-E-Main के द्वारा मिला है उनको ही candidate वही candidate सिर्फ online apply कर सकते हैं जितने भी class 12th के student है जो J-E-Main 2020 में J-E-Main का exam दिये और उनका score आया है वह सारे students इस form को apply कर सकते हैं अब इनके हम age limit के बारे में जानते हैं इनके हम देखते हैं एजूकेशन ब्रांच टोटल पोस्ट पाच है एजूकेशन ब्रांच में टोटल पोस्ट पाच है अब इनके eligibility के बारे में जान देते हैं eligibility में वाँगा गया है candidate must be enrolled and appeared in J-Main 2020 interest examination that means जो candidate है उनका बहुत जरूरी है 2020 J-Main exam जो हुआ था उनका appeared होना और उसमें जितने भी candidate apply किये हो J-Main 2020 में जो बेठे होंगे exam के लिए वही interest exam में apply कर सकते हैं केवल J-Main 2020 के interest exam नेशन में जो बेठे होंगे वही candidate इस post के लिए apply कर सकते हैं passed 10 plus 2 exam with 70% marks in physics, chemistry, math, PCM in each subject 10 plus 2 का जो exam वो passed किये है उनका 20% होना चाहिए marks होना चाहिए physics, chemistry और math में PCM में होना चाहिए हर एक subject में minimum 50% marks in English at class 10 and class 12 level examination और 50% marks होना चाहिए class 10 or 12 के English subject में minimum height 157 cm और जो minimum height इसमें मागा गया है वो 157 cm है अब जानते हैं how to fill form, form को कैसे आपको भरना है ज्वाइन इंडिया ने भी और रिलिस्ट बीटेक इंट्री जनवारी 2020 requirement 2020 के rate can apply between 0-6-10-2020 to 20-10-2020 rate में इंडिया ने भी को ज्वाइन करने के लिए form को रिलिस्ट किया गया है बीटेक इंट्री जनवारी 2020 जो कि ये 2020 के base के लिए है और इसमें requirement 2020 को जो भी कुछ दिन के बाद आप apply कर सकते हैं और ये apply करने का जो date है वो 6 अक्टूबर 2020 से लेके 20 अक्टूबर 2020 तक ही apply कर सकते हो candidate read the notification before apply the requirement application form in Navy बीटेक इंट्री पोस्ट 2020 और जितने भी candidate है उनको notification पहले पढ़ लेना है apply करने से पहले कि application का requirement क्या है इस post के लिए बीटेक इंट्री पोस्ट 2020 के लिए kindly check and collect the all documents, eligibility, ID proof, address, details, basic details और अपने जितने भी documents related जो भी है उनको check करना है जिसे की eligibility आपके है या नहीं है, ID proof, address, details, basic details और भी जो है वह आपको check करना है currently ready scan document related to admission, interest form, photo, sign, ID, proof, etc before submit the application form must check the preview and all columns carefully और जितने भी आपको application form apply करेंगे उनको submit करने से पहले एक बार preview में जाकर आपको सारे column को check करना है कि सही है या फिर नहीं है take a print out of final submitted form और submit करने के बाद application को submit करने के बाद उसका print out निकाल ले तो friends यह form 12th intermittent के लिए है आप इसके लिए apply कर सकते हो इसमें जो fee है वो 0 rupees है इसमें नहीं लिया जाएगा और यह 6 October से आप apply करना start कर सकते हो 6 October से यह form के लिए apply कर सकते हो और इसका last date है 20 October last date है इसका यह merit list issue किया जाएगा इसके basic पे आपको आगे इसके लिए चुना जाएगा और friends इस पे जो भी eligibility है वो आपको पहले देख लेटा है अगर आप इस eligibility के अंतर हो तब ही आप इस form को apply कर सकते हैं नहीं तो फिर आपके form cancel हो जाएगे यह form आप apply नहीं कर सकते हो तो I hope friends इस वीडियो आपको clear हो गया कि आपको क्या requirement इसमें दे रहा है क्या requirement इसमें मांगा किया है इससाब से आप 12th प्लस रिश्रेंट जितने में candidate है वो apply कर सकते हैं I hope इस वीडियो आपको अच्छा लगा हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो like किजिए comment करके आप कोई भी doubt clear कर सकते हो comment section में आप comment अपना कर सकते हैं अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe किजिए thank you so much for watching this video